हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे emrs का जो अभी रिजल्ट आया है तो इसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं कि obc और जनरल के जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं तो उनके बच्चों की पढ़ाई का क्या होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैंने जो है यहाँ पे emrs का जो admission हो रहा है तो उसका पूरा प्रोसेस यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें पर सेक्शन 30 हैं बच्चे जो लेने होते हैं, यानी 30 सीट है और पूरी क्लास में 60 हो गई, पर स्कूल का बता रहा हूँ मैं। तो इसमें क्या दिया है कि emrs का स्टाफ है, ये 5 नंबर लाइन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो emrs का स्टाफ है, उनके अगर बच्चे हैं तो आपके जो 30 के ज़्यादा एक्स्ट्रा 30 तो लेने ही है जो ऊपर ये पूरा जो दिया हुआ है इसमें जो भी पॉलिसी दी हुई है, तो 30 से ज़्यादा और अप टू 40, यानी ये जो 10 बच्चे हैं तो ये आपके स्टाफ के होंगे, emrs का स्टाफ होगा। और इसमें, अ, पर सेक्शन 10 हैं तो क्लास में 20 बच्चे हो गए। अब ये समझो कि एक स्कूल में अगर एक क्लास में 20 बच्चे अलाउड हैं स्टाफ के तो सबका admission हो जाएगा। बस कंडीशन यही रहनी चाहिए कि जो भी स्टाफ यहाँ पे सिलेक्ट हो रहा है तो उसके बड़े 2 बच्चे होने चाहिए, यानी टोटल अगर 3 बच्चे हैं तो उनको बड़े वाले 2 ही आप एलिजिबल हैं, तीसरा बच्चा कुछ भी मतलब ये कंडीशन में आ नहीं पाएगा emrs में। तो फ्रेंड्स, अगर 2 ही बच्चे हैं तो दोनों का admission इजीली हो जाएगा, और अगर 2 से ज़्यादा बच्चे हैं तो बड़े वाले 2 काउंट होंगे। और एक कंडीशन ये है कि 40 से ऊपर नहीं होना चाहिए, और दूसरी कंडीशन आप यहाँ पे 2 बच्चों वाली है, तो ये दोनों कंडीशन होने के बाद, और तीसरी कंडीशन ये है कि ये स्कूल 6 से शुरू हो रहा है तो कम से कम बच्चा छः छठी क्लास में होना ही चाहिए। तो ये जो है 2-3 कंडीशन के बाद आपके बच्चे एलिजिबल हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली आपको दिक्कत नहीं आएगी। Thank you friends.